अस्सलामुअलैकुम friends, welcome back to sharel's kitchen. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे हेल्दी tasty ड्रिंक जो कि health bhi होगा और इम्यूनिटी बूस्ट करेगा। तो चलिए हम अपनी recipe स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बोल ले लिया है जिसमें हमने पाँच खजूर, बारह किशमिश, छः बादाम और छः काजू को डाल देंगे। इसमें हम आधा कप गर्म दूध डालकर इसको एक घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे। तो इसको हम ढककर भीगने के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। अब एक घंटे के बाद हम इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसको पीस लेंगे। तो इसका ढक्कन हम लगाकर इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए हमने इसको पीस लिया है। बाकी के इंग्रेडिएंट हम बाद में डालेंगे। देखिए ये पिस चुका है। अब हम दो केले ले लेंगे। बड़े केले हमने दो ले लिए हैं। इसको छील कर इसके पीसेस इसमें काट के डाल देंगे। दोनों केलों के पीसेस इसी तरह काट के डाल देंगे। अब देखिए जैसे कि मैं बनाना इसमें डाल रही हूँ, आप अपनी पसंद का कोई सा भी फ्रूट डाल सकते हैं। बनाना डालने के बाद इसमें हम दो कप दूध डाल देंगे। तो देखिए फुल भर के हमने दो कप इसमें दूध डाल दिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार चीनी डालेंगे। मैंने इसमें चार टेबलस्पून चीनी डाल दी है। आप अपने स्वाद अनुसार चीनी डाल सकते हैं। और इसको ढककर अच्छे से दो मिनट के लिए मिक्सी चला देंगे ताकि ये अच्छे से पिस जाए और अच्छे से घुल मिल जाए। अब देखिए हमारा ड्रिंक बनकर तैयार है। हम इसको सर्व कर लेते हैं। खूबसूरत से ग्लास में हम इसको डाल देंगे। तो दो ग्लास में हम फुल भर के इसको डाल देंगे। अब थोड़े चॉप ड्राई फ्रूट इस पे ऊपर से डाल देंगे, जो दिखने में बहुत ही सुंदर लगेंगे और पीने में तो और भी मज़ा आ जाएगा। तो हमारा ड्रिंक बनकर तैयार है, बहुत ही tasty बना है। आप इसको iftaar के टाइम पे, सहरी के टाइम पर लें तो आपको ताकत और स्फूर्ति आएगी और आपको बहुत ही इसका टेस्ट पसंद आएगा। तो अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह आपको मेरी recipe की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। दुआओं में याद रखें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।